आप सभी का स्वागत है मेरे इस पार्ट टू में। फर्स्ट पार्ट में बना चुका हूँ soakpit soakage pit, जिसमें कि मैंने ब्रिक की क्वांटिटी और डेफिनेशन soakpit की बताई थी। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक प्रोवाइड करी है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। इस पार्ट में हम फाइंड करेंगे सीमेंट और सैंड की quantity and also number of cement bags. जैसे कि आप दे, सामने देख सकते हैं मैंने कुछ लिखा है, है ना। आप इसे देखिए, समझिए। यदि कुछ समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं आप, ठीक है। देखिए आप समझ सकते हैं कि calculation the quantity soakpit and soakage pit भी हम कहते हैं। जैसे कि हमने रेशो माना था मोटार का one is to six, mortar में cement part plus sand part होता है, ठीक है। और ये वॉल्यूम हमारे पास निकला था। यदि ये वॉल्यूम आपको समझ में नहीं आ रहा, याद नहीं आ रहा, तो मेरा फर्स्ट पार्ट देखिए किस प्रकार से वॉल्यूम निकला था, ठीक है। इसे मैं स्टेप में कैलकुलेट करूंगा। स्टेप फर्स्ट में सीमेंट का पार्ट हम फाइंड करेंगे, सीमेंट की क्वांटिटी फाइंड करेंगे, पर भी फाइंड करेंगे। सेकंड स्टेप में हम सैंड की क्वांटिटी फाइंड करेंगे। देखिए आप स्टेप फर्स्ट में calculation the quantity of cement part, एक फार्मूला बनाया है हमने, cement part equal given volume, that means जो वॉल्यूम हमारे पास है उसी का थर्टी परसेंट मीन्स zero point three zero. यदि अगर मैं लिखता हूं थर्टी परसेंट, इस परसेंट को हटाता हूं तो मुझे हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट थ्री जीरो लिखना पड़ेगा मुझे। अब इस ये ऐसा क्यों करा है, जब मेरा आप नेक्स्ट पार्ट देखेंगे उसमें मैं बताऊंगा आपको कि मैंने इस प्रकार से क्यों किया है, उससे भी आप जरूर देखना, वो मैं जल्दी बनाऊंगा। आप देख सकते हैं इस प्रकार से मैंने बनाया है उसे दो पेज का, ठीक है। बहुत बेहतरीन तरीके से इसको बताया, समझाया मैंने किस प्रकार से ये हमारे पास ड्राई वॉल्यूम निकला है zero point three zero six M cube, है ना। अब देखिए वहां पे तो वॉल्यूम में निकला, यहाँ पे परसेंट में ले रहा हूँ, क्यों? क्योंकि बेस सेम होती है, इनटू के केस में तो पावर ऐड हो जाती है, हमको पावर ऐड नहीं करना है, इसलिए यहाँ पे परसेंट में लेके चल रहा हूँ कि थर्टी परसेंट हम ले रहे हैं, ठीक है, गिवन वॉल्यूम का। उसमें हमको सीमेंट की क्वांटिटी और सैंड की क्वांटिटी मिल जाएगी, ठीक है। अब देखिए कुछ नहीं है, बस ये गिवन वॉल्यूम की जगह गिवन वॉल्यूम पुट करना है मुझे, और जो मैंने परसेंट माना है वो परसेंट लिखना है, मुझे मल्टीप्लाई करना है, सम ऑफ रेशो जो मैंने रेशो या मोटार का रेशो जो एज्यूम किया था उसका सम करके डिवाइड करना है। इस ब्रह्मास्त्र की सहायता से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये सीमेंट पार्ट ऑफ वॉल्यूम निकल गया। आप आगे देखिए, ये कुछ चीजें हैं जो आपको पता होना चाहिए। डेंसिटी ऑफ सीमेंट क्या होती है, चौदह सौ चालीस के जी। Weight of cement bag one क्या होता है, पचास, जिसमें कि वॉल्यूम निकल जाएगा इसका कितना, Twenty eight point eight number of bags, ठीक है। अब देखिए ये तो नॉलेज वाली बात है, समझना तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। हमारा मेन मुद्दा तो ये है कि हमको सीमेंट की क्वांटिटी फाइंड करनी है भाई। अब देखिए नंबर क्वांटिटी तो हम फाइंड कर चुके हैं, बट ये, ये क्यों बताया था मैंने कि इसमें हम कितना नंबर ऑफ बैग्स यूज कर रहे हैं इस गिवन वॉल्यूम में, ठीक है। तो किस प्रकार से volume seven bag content in one M cube, one M cube में कितना कंटेंट होता है वो 28.8 मैंने बताया कि किस प्रकार से मैं मल्टीप्लाई क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि वन एम क्यूब का डेंसिटी है सीमेंट की, ठीक है, जिसमें कि हमको नंबर ऑफ बैग्स निकालना है तो 50 के जी बैग का होता है, उससे हम डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ, नंबर ऑफ बैग हमारे मिल जाएँगे। तो कितने मिल गए हमारे जब हमने गिवन वॉल्यूम में मल्टीप्लाई कर दिया 4.694। देखिए 4 बैग्स तो निकल गया, बट 0.694 है क्या, अगर इसे हम 50 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ओवरऑल हमारे क्वांटिटी केजी में फाइंड हो जाएगी। दैट मीन्स 34.7 केजी हमारी सेंट है, वो सीमेंट है, मतलब फोर, फोर बैग तो है, 4 को ये यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं 50 से, क्योंकि 50 बैग होता है, एक बैग 4 बैग तो निकल गए, मतलब 200 केजी तो ये है, साथ में ये 34.7 केजी भी है। अब सैंड की क्वांटिटी अगर फाइंड करना है तो कुछ नहीं, बस सब सिंपल सा formula, sand part into volume of cement part. ये वॉल्यूम का जो वॉल्यूम निकला उसको सैंड के पार्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्वांटिटी हमें मिल जाएगी। अब इसी क्वांटिटी को अगर मैं केजी में फाइंड करना चाहता हूँ तो मुझे डेंसिटी ऑफ सैंड पता होना चाहिए कितनी होती है, है ना। देखो क्या होता है, अब ये इसकी यूनिट क्या है एम क्यूब, और डेंसिटी क्या है केजी पर एम क्यूब, है ना। तो ये एम क्यूब से केजी, एम क्यूब कट जाएगा, बचेगा कितना केजी बचेगा, तो 1577 केजी हमारा आंसर आ गया। अब मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कितना ब्रास है या कितना टन है ये सैंड की क्वांटिटी। और देखिए आपके पास इस वॉल्यूम में एक एम क्यूब भी सैंड नहीं लग रहा है, अप्रॉक्स हम मान सकते हैं कि एक एम क्यूब सैंड लग सकता है, ठीक है। और कितने बैग लग रहे हैं हमारे पास, 4 बैग लग रहे हैं, साथ में थर्टी अप्रॉक्स 5 बैग्स मान के चलो, 5 बैग्स लग रहे हैं, क्योंकि इतना बैग तो हम बुलाएँगे ना साइड पे, 5 बैग्स लिख सकता हूं मैं। अब 5 बैग्स की कॉस्ट मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, यदि आपको पता है तो एक बैग की कॉस्ट कितनी होती है नाउडेज आपके एरिया में, आपके लोकेशन में। और ये हमारा सेकंड पार्ट था, इस पार्ट में आपको मज़ा आया तो बहुत धन्यवाद आप सभी का। और मेरा ये वाला पार्ट जरूर देखना, मैं इस पार्ट को बनाऊंगा जिसमें कि मैं calculation of number of bricks and quantity of cement sand in mortar for 1 M cube के लिए फाइंड करूंगा, किस प्रकार से ये 30 का मैंने मल्टीप्लाई किया 0.30 का, ठीक है, ड्राई वॉल्यूम बनाने के लिए।
इस गिवन वॉल्यूम में ड्राई वॉल्यूम है हमारे पास, काय का, सीमेंट का और सैंड का, है ना। तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए जो मैं बनाऊंगा। आप इस वीडियो को अगर लाइक करते हैं तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।